Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों आज एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, लेखपाल भर्ती बहुत ही जल्द आने वाली है। सुपर टेट को लेकर भी अब कई आशंकाएं बन रही हैं। जल्द ही उम्मीद है सुपर टेट को लेकर भी कोई ना कोई अच्छी खबर आप लोगों को सुनने को मिलेगी। यूपी टेट एग्जाम भी आपका दिसंबर में होने के पूरे पूरे चांसेस बने हुए हैं। तो इन सभी को देखते हुए आपके लिए लगातार क्लासेस, लगातार क्वेश्चंस ला रहे हैं और आपसे ये भी कह रहे हैं कि अंतिम समय है, इलेक्शन का समय है, सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगी आप लोगों के एग्जाम कराए जाएं, तो आप लोग भी अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करिएगा। बिल्कुल भी ये मत सोचिएगा कि अब एग्जाम नहीं होगा, पढ़ने से क्या फ़ायदा है। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आज हम लोग फिर बढ़ते हैं अपनी जीएस की क्लास की ओर। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और लगातार होने वाली हमारी इन सभी क्लासेस को देखते रहिएगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है। अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज भारत में सर्वप्रथम आरंभ किया गया था। पंचायती राज व्यवस्था के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में इसको पूरे देश में लागू किया गया था, लेकिन किस राज्य ने सबसे पहले इसको लागू किया था वो आप लोगों को बताना है। किस राज्य में इसे सबसे पहले आरंभ किया गया था। तो इसके पहले आपको बता दें, बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों के बाद सबसे पहले जो आपका दो सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज अधिनियम पारित किया गया था और इसके बाद इससे दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को क्या किया गया था, आरंभ कर दिया गया था। कहां से? राजस्थान के नागौर से। नागौर जिला था राजस्थान में, जहां से इसको सबसे पहली बार शुभारंभ किया गया था इस योजना का। किसने किया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस योजना का शुभारंभ किया था राजस्थान से। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर पूछा जाए इसके बाद, तो इसके बाद आंध्र प्रदेश में इसको लागू किया गया था। सबसे पहले राजस्थान में, फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश में इस योजना का शुभारंभ किया गया था। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रपति लोकसभा को कब भंग कर सकता है? तो दोस्तों आपको बता दें, लोकसभा निम्न सदन होता है और राष्ट्रपति के पास अधिकार होता है वो इस सदन को, लोकसभा को भंग कर सकता है, लेकिन कब कर सकता है? तो ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, इनमें से आपका सी नंबर ऑप्शन दिया गया कि केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर, यानी कि केंद्रीय मंत्रिमंडल जो होता है उसकी अनुशंसा पर राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। ये चूंकि निम्न सदन होता है तो लोकसभा का ही विघटन किया जा सकता है, राज्यसभा का नहीं। वो उच्च सदन और स्थायी सदन कहा जाता है। और आपको बता दें, अनुच्छेद पचासी दो के अंतर्गत राष्ट्रपति को शक्ति दी गई है कि वो अपने शक्तियों के अधीन इसका विघटन कर सकता है और इसको समाप्त कर सकता है, इसको भंग कर सकता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, देखिए जल्दी से। संघीय संविधान की सामान्य विशेषताओं की सूची नीचे दी गई है। अंत में दिए गए कूट की सहायता से उन विशेषताओं का चयन कीजिए। आपको बता दें यूपी ट्रिपल एस सी में आपके इस प्रकार के कूट वाले प्रश्न, मिलान वाले प्रश्न बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलते हैं, तो दोनों की तैयारी के लिए बहुत ही अच्छे से आपको समझना है। तो यहाँ पर आपको चार विशेषताएं दी गई। क्या लिखा गया है? लिखित एवं दुष्परिवर्तनशील संविधान, केंद्र और संघातरित इकाइयों के मध्य शक्तियों का बंटवारा, अगला विधायिका व कार्यपालिका के मध्य शक्ति पृथक्करण और अगला द्विसंसद राष्ट्रीय विधानमंडल। यहाँ पर चारों में से कौन से सही दिए गए हमारे संविधान को लेकर, वो आप लोगों को चूज करने हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि जो आपके सामने ऑप्शंस दिए गए इसमें पहला, दूसरा और चौथा, ये तीनों ऑप्शंस आपके बिल्कुल करेक्ट दिए गए। तीसरे वाले ऑप्शन में गलती दी गई, इस वजह से हम उसको अलग कर देंगे। विधायिका और कार्यपालिका के मध्य शक्ति पृथक्करण जो है वो अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की विशेषता होती है और ये आपका इसके अंतर्गत अलग पॉइंट दिया गया, बाकी तीनों पॉइंट बिल्कुल सही दिए गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर दिया गया है, निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों को राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित नहीं किया जा सकता है। तो आपको पता होगा दोस्तों, आपातकाल में जो हमारा संविधान है, जो हमारे अनुच्छेद हैं, उनको कुछ अनुच्छेदों को निलंबित कर दिया जाता है, यानी कि वो उस समय कार्य नहीं करते। लेकिन ऑप्शंस में आपको जो अनुच्छेद दिख रहे हैं उनमें से अनुच्छेद बीस और अनुच्छेद इक्कीस यानी कि डी नंबर ऑप्शन आपका ऐसा है जिन्हें निलंबित नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद बीस क्या है कि अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण, और अगला है इक्कीसवां प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। ये आपके आपातकाल में भी समाप्त नहीं किए जाते हैं क्योंकि ये दोनों अनुच्छेद कैसे जीवन के अधिकार के से संबंधित अनुच्छेद हैं और ये आपके चौवालीसवें संविधान संशोधन में जोड़े गए थे। कब जोड़े गए थे? चौवालीसवें संशोधन में जोड़े गए थे, याद कर लीजिएगा। फोर क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, आगे बढ़ते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन पर दिया गया भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है। तो भारत के संविधान में जो उद्देशिका ली गई है वो किस देश से ली गई? उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना का जो स्रोत लिया गया है, प्रस्तावना जो हमारे संविधान में ली गई है वो उसका परिचय जो आता है, उसकी जो भूमिका आती है वो मुख्य रूप से अमेरिका के संविधान से, यू एस ए के संविधान से ली गई है। इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद कर लीजिएगा। उद्देशिका की भाषा जो है वो ली गई है आपके ऑस्ट्रेलिया से और उद्देशिका का विचार जो है वो लिया गया है आपका यू एस ए से। तो दोनों चीजों को आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है। सीधे सीधे दिया गया था उद्देशिका का विचार तो यू एस ए आ गया, अगर उद्देशिका की भाषा होती तो ऑस्ट्रेलिया आपका सही आंसर हो जाता, याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। थायमीन है, थायमीन किस विटामिन का वैज्ञानिक नाम है, रासायनिक नाम है? तो आपको बता दें दोस्तों विटामिन बी के अलग अलग प्रकार होते हैं और इसके अंतर्गत आपका जो विटामिन बी वन होता है यानी कि जो आपका डी नंबर ऑप्शन दिया गया है, इसका रासायनिक नाम जो होता है क्या होता है? थाइमीन होता है। यहां पर आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। विटामिन सी का नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड और इसका विटामिन बी टू का नाम होता है राइबोफ्लेविन, इसका विटामिन बी सिक्स का नाम होता है पाइ पायरिडॉक्सिन। ये तीनों ही आप लोगों को याद रखने हैं। इसके अलावा आपको हमारी अन्य क्लासेस में सभी चीज़ें बहुत ही डीपली देखने को मिलेंगी। बस आप लोग क्लासेस को देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लगातार आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्लासेस लेकर आ रहे हैं, सब कुछ आपको कवर कराया जा रहा है। आप लोग एक एक क्लासेस को देखकर अपना सपोर्ट जरूर बनाए रखिएगा। अगला क्वेश्चन दिएगा, निम्न में से कौन सा कोशिकांग अनुवांशिकी अभियांत्रिकी से संबंधित है? तो कोशिकांग इनमें से कौन सा ऐसा जो अनुवांशिकी अभियांत्रिकी से संबंधित होता है? तो यहां पर आपका सही आंसर जो हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन प्लाज्मिड। प्लाज्मिड जो दिया गया है ये आपका अनुवांशिकी अभियांत्रिकी से संबंधित होता है। इनका वाहक के रूप में उपयोग किया जाता है। इसके अंतर्गत ये वांछित डी एन ए को अपने साथ जोड़ के अन्य कोशिकाओं को साथ में ले जाते हैं, इसलिए ये आपका अनुवांशिकी अभियांत्रिकी के रूप में जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन पर। यहाँ भी देखिए आपको एक सूची दी गई है, दूसरी सूची दी गई है, इसमें एक दूसरे से आपको मिलान करना है। ये आपका विज्ञान से संबंधित क्वेश्चन है जो कि आपके सुपरटेट और साथ ही साथ लेखपाल दोनों के लिए ही एकदम सिलेक्टेड है। तो देखिए जल्दी से समझिए और आंसर करिए। तो इस क्वेश्चन का आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, देख लीजिए जल्दी से। जो आपका जर्मन सिल्वर होता है ये किससे मिलकर बनता है? ये आपका तांबा से और निकल से, जिंक से मिलकर बनता है। यानी कि यहाँ पर आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए जल्दी से, जो आपका सुइटेबल दिया गया उसका आपका सही ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन दिया गया पहले का ए टू, यानी कि जर्मन सिल्वर में क्या होता है, निकल होता है। इसका सोल्डर में जो होता है टिन होता है, इसका ब्लीचिंग पाउडर में क्लोरीन और हाइपो में आपका सोडियम होता है। ये आपका सही क्रम होता है। यहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन जो दिया गया A two B one C four D three, ये बिल्कुल सही दिया गया। अगला क्वेश्चन है, मिट्टी के घड़े में निम्न में से किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? मिट्टी का घड़ा होता है, आपने देखा होगा ग्रामीण क्षेत्रों में पानी मोस्टली आपको मिट्टी के घड़ों में देखने को मिलता है और कैसा शुद्ध पानी, साफ पानी और ठंडा पानी मिलता है। तो ये किस कारण से होता है? तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, वाष्पीकरण के कारण ये संभव होता है। बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। द्रव की खुली सतह से प्रत्येक ताप पर धीरे धीरे द्रव का वाष्पीकरण होता रहता है, वाष्प में बदलता रहता है और इसमें ऊष्मा की आवश्यकता पड़ती है। ये धीरे धीरे आपको जो पानी होता है वो ठंडा बनाए रखता है। ये आपका सही ऑप्शन यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित सिद्धांत का रॉकेट कार्य करता, किस सिद्धांत पर रॉकेट कार्य करता है, इनमें से कौन सा सिद्धांत दिया गया है, जल्दी से देखिए, समझिए और आंसर करते रहिए। तो दोस्तों आपको पता होगा रॉकेट में क्या होता है, ईंधन जलने से जो गैस निकलती है पीछे से, वो उसमें इतना प्रेशर डालती है कि उस प्रेशर से रॉकेट चलता रहता है, स्पीड में चलता रहता है। यानी कि यहाँ पर आपका सी नंबर ऑप्शन है संवेग संरक्षण, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर। यहाँ पर दिया गया निम्नलिखित समुद्री धाराओं में से कौन सी हिंद महासागर की धारा नहीं है। आपके सामने समुद्री जलधाराएं दी गई, जलधारा से क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, तो उम्मीद है आगे भी यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो ये आपकी समुद्री जलधाराओं में से जो आपकी दी गई है यहाँ पर डी नंबर की धारा वेंग वेंगुएला की धारा, ये आपकी हिंद महासागर से संबंधित नहीं है। बाकी तीनों आपके हिंद महासागर से संबंधित धाराएं हैं। और ये आपकी दक्षिण अटलांटिक महासागर की एक ठंडी धारा है, जो कि आपका डी नंबर ऑप्शन इन सभी से अलग हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर। यहां पर आपको देखना है कि कौन सा युग्म गलत दिया गया है, उसे औरों से अलग कर देना है। ऑप्शंस आपके सामने चारों दिख रहे हैं, जल्दी से देखिए। एक तरफ देश दिए गए, दूसरी तरफ उनकी राजधानी दी गई है, और जो गलत दी गई है वो आपकी कौन सी है, जल्दी से देखिए। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नाइजीरिया की रबात दी गई है जो गलत है। रबात जो है वो मोरक्को की राजधानी है, तो डी नंबर ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल अलग हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। कथन ए दिया गया, फिर उसका कारण आर दिया गया है। यूपी ट्रिपल एस सी में एक दो क्वेश्चन कथन और कारण वाले भी देखने को मिलते हैं। तो कथन है हमारा काली कपास वाली मृदाएं वर्षाहीन खेती के लिए आदर्श हैं। इसका कारण दिया गया काली कपास वाली मृदाएं सूक्ष्म कणिक होती हैं। तो इसमें आपको बताना कि ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या करता है, ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की व्याख्या नहीं करता है। ए सही है आर गलत है, या फिर ए गलत है आर सही है। तो ये आपके थोड़ा कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन होते हैं और इसका आपका सही ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा कि काली मृदाएं जो हैं वो केवल कपास के लिए सर्वोत्तम होती हैं, इसके अलावा गेहूं व अन्य फसलों के भी यहाँ पर पैदा होती हैं, जबकि वर्षाहीन फसलों के लिए ये अनुपयुक्त होती है, यानी कि ये मिट्टी की सूक्ष्म कण वाली मिट्टी होती है, यानी कि ए गलत दिया गया है, आर सही दिया गया है, वही हमको बताना था। और डी नंबर ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ए वाला कथन जो आपका दिया गया था कि ये केवल वर्षाहीन खेती के लिए आदर्श है, ये गलत दिया गया है। आपका डी नंबर जो आर कथन कारण दिया गया है बिल्कुल सही दिया गया। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है जम्मू कश्मीर जम्मू श्रीनगर राजमार्ग पर जवाहर सुरंग किससे संबंधित है? बताइए जल्दी से, जवाहर सुरंग जो है ये किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? टिक पर ध्यान मत दीजिए, समझिए और फिर आंसर करिए। तो जो आपकी जवाहर सुरंग, जिसे वनिहाल सुरंग के नाम से भी जाना जाता है, ये आपकी जो पीर पंजाल पर्वत श्रेणी है उससे संबंध रखती है। यहाँ पर आपका सही option A number option हो जाएगा। ये वाला गलत है, आपका ए नंबर ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ लीजिएगा, तैयार करते रहिए, एक एक चीज को बहुत ही अच्छे से याद करते चलना है। अटल सुरंग के बारे में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अटल टनल का नाम जिसको दिया गया है वो भी आपको आगे पढ़ने को मिलेगा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में महिला साक्षरता न्यूनतम है? महिला साक्षरता जो रेशियो होता है महिला पुरुष साक्षरता में, तो वो महिला साक्षरता सबसे कम किस राज्य में है? तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बिहार। इस मामले में बिहार सबसे पीछे रहा है। ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सभी ऑप्शंस में से। केरल सबसे ऊपर रहता है, सभी लोगों को पता है। D number option, A number option यहां पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में मुद्रा की आंशिक परिवर्तनीयता का अर्थ क्या है? मुद्रा की आंशिक परिवर्तनीयता, ये आपका इकोनॉमिक्स से संबंधित क्वेश्चन है, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों से यहाँ पर आपका बी नंबर ऑप्शन जो दिया गया कि भुगतान असंतुलन के चालू खाते पर परिवर्तनीयता, ये इससे संबंधित है। काफी लोगों की भाषा समझ में नहीं आती है, लेकिन ये क्वेश्चन आपके एक दो जरूर देखने को मिलते हैं। चलिए बढ़ते हैं सेवनटीन नंबर क्वेश्चन पर। भारत में निर्धनता के स्तर का आकलन किया जाता है। क्वेश्चन बहुत बार आया है और बहुत बार अलग अलग तरीके से पूछा गया है। तो यहां पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा कि परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर इसका आकलन किया जाता है। सी नंबर ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उपभोग व्यय कितना है उसके आधार पर हम आकलन करते हैं। चलिए देखते रहिए, समझते रहिए। हम इसके पहले जी एस के चार पार्ट्स, तीन पार्ट्स दे चुके हैं, ये हमारा चौथा पार्ट है। उन पार्ट्स को अगर आपने ना देखा हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हिंदी की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, साथ ही साथ आपको जी एस और करंट अफेयर के पुराने क्वेश्चंस भी कराते रहे। आगे आपको करंट अफेयर की क्लास भी जल्द ही देखने को मिलेगी। अपना सपोर्ट बनाए रखिए सभी लोग और सभी क्लासेस को देखते रहिए। अठारह नंबर क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति के प्रणेता कौन है? हरित क्रांति का जनक किसको कहा जाता है? तो यहां पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा एम एस स्वामीनाथन। सभी लोगों ने नाम सुना होगा। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। इसके अलावा नॉर्मन बोरलॉग हैं, ये आपके विश्व में हरित क्रांति के जन्मदाता के रूप में जाने जाते हैं। और भारत में हरित क्रांति लगभग उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी। उस समय खाद्यान्न को बढ़ावा देने के लिए, नई नई उपज को आगे बढ़ाने के लिए, वृद्धि के लिए इसको शुरू किया गया था। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, बिल्कुल अंतिम क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं, देखते रहिए, समझते रहिए और आंसर करते रहिए। नरसिम्हम समिति निम्न में से किस सुधार से संबंधित है? नरसिम्हम समिति जो है ये किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बैंकिंग संरचना में सुधार के लिए नरसिम्हम समिति को जाना जाता है। ये भारतीय अर्थव्यवस्था में उन्नीस सौ इक्यानवे में जो संकट आया था उसके बाद इसको लेकर समिति का गठन किया गया। जो पूर्व गवर्नर थे एम नरसिम्हम, वो इसके अध्यक्ष बनाए गए, जिस वजह से इसे नरसिम्हम समिति या फिर वित्तीय क्षेत्र सुधार समिति के रूप में जाना जाता है। और ये आपकी समिति जो है बैंकिंग संरचना सुधार के लिए जानी जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन और आज के अंतिम क्वेश्चन की ओर। दिया गया राजकोषीय नीति का विनिधान क्या है? राजकोषीय नीति का विनिधान बीस नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका सही ऑप्शन है घाटे की बजट नीति। क्या कहते हैं इसको? घाटे की बजट नीति। ऐसी बजट नीति जिसमें राज्य को या कह सकते हैं राजकोष को घाटा हो रहा हो, वो आपका इसके अंतर्गत आ जाता है। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बीस क्वेश्चंस कंप्लीट हुए, कितने आपके सही हुए कमेंट करके बताइए। क्लासेस को देखिए, समझिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।